Welcome to my channel. आज मैं बनाने वाले हूँ एक टूथपेस्ट कम towel hanger. इसके लिए मैंने 3 मीटर का 6 पीस Green macrame और 4 पीस Red macrame लिया है। सबसे पहले हम सबसे छोटा 3 इंच का रिंग ऊपर पिन करेंगे और उसके बाद हम सिंपल नोट लगा लेंगे। अब हम सारे मैक्रम को हाफ हाफ कर लेंगे और बीच वाले 2 मैक्रम में एक बीट डाल देंगे। अब इस मैक्रम को हम तिरछा करके सारे मैक्रम को इसके ऊपर पाइपिंग कर लेंगे। अब यहाँ से हम दूसरा मैक्रम लेंगे और इसी तरह हम सारे मैक्रम को इसके ऊपर पाइपिंग कर लेंगे। ये हमें 9 टाइम करना है, यानी कि 9 लाइन हमें पाइपिंग कर लेना है मैक्रम का। ये हमने सारे मैक्रम को पाइपिंग कर लिया है। यही पैटर्न हम दूसरे साइड भी कंप्लीट करेंगे सेम। अब हम दोनों साइड के एक एक मैक्रम को लेंगे और बीच में एक मोती डाल देंगे और एक साइड के एक मैक्रम को ऊपर की ओर पाइपिंग करेंगे, उसमें सारे मैक्रम को पाइपिंग कर लेंगे।
इसमें ऊपर वाला जो सबसे लास्ट वाला मैक्रम है उसमें हम एक बीट डाल देंगे। ये मैंने सारे मैक्रम को ऊपर पाइपिंग कर लिया है। अब उसी मैक्रम को वापस सेम प्रोसेस फॉलो करेंगे।
हमें इसी तरह फ्लावर के 4 पेटल बना लेने हैं। 4 पेटल इस साइड और 4 पेटल दूसरे साइड। ये हमारा 4 पेटल कंप्लीट हो गया है। अब हम दूसरे साइड भी, ये मैंने दोनों तरफ सेम पैटर्न बना लिया है और बीच वाले में हम एक और 2 बीट्स डालेंगे और बीच वाले मैक्रम को लेकर हम एक गांठ लगा देंगे। दोनों मैक्रम को बीच में रखते हुए एक टाइट से गांठ लगा देंगे ताकि हमारा जो फ्लावर का शेप बन जाए। अब हम सिंपल not लगाते हुए लगभग 2.5 इंच तक सिंपल not लगाते हुए मैक्रम को बना लेंगे।
ये मैंने 3.5 इंच का रिंग लिया है। अब हम इस पर एक लाइन से सारे मैक्रम को पाइपिंग कर लेंगे इस रिंग के ऊपर। ये मैंने सारे मैक्रम को पाइपिंग कर लिया है। अब हम 1 मीटर का मैक्रम लेंगे जो अलग से नॉट लगाते हुए इसके ऊपर पाइपिंग कर लेंगे। 2 ग्रीन और 2 रेड। मैंने इस रिंग को पूरा करने के लिए 22 मैक्रम लिया है, 2 green and 2 red each. अब हम सिंपल not लगाते हुए आगे बढ़े।
इस लाइन में हम एक बीट डालेंगे। मैंने वाइट कलर का बीट लिया है, आपकी जो चॉइस हो आप वो बीट ले लें।
मैंने इसकी लेंथ 5 इंच तक रखी है, आप चाहे तो इसे थोड़ा सा बढ़ा भी सकते हैं, क्योंकि मुझे इसमें टूथपेस्ट रखना है इसलिए। अब हम एक अलग से 1 मीटर का एक मैक्रम ले लेंगे और बाहर की ओर नॉट लगाते हुए सारे मैक्रम को टाइट से बांध लेंगे। ये हम नॉट 5 या 6 लगाएंगे। अब मैं एक रिंग ले रही हूँ जो 4.5 इंच का स्क्वायर शेप का है, जिसमें टॉवेल हैंग करूँगी। इसको मैं बीच में डालते हुए और ऊपर की ओर नॉट लगाते हुए इसे टाइट से बांध, एक्स्ट्रा पार्ट को काट लें और इसके बीच में एक एक मोती डालकर फिर इसे लाइटर की हेल्प से इसे जॉइंट कर लें। अब मैं एक ग्रीन और एक रेड 1.5 इंच मीटर का मैक्रम ले रही हूँ। इसे जॉइंट करके इसे लपेट लेंगे रिंग के ऊपर ताकि देखने में थोड़ा अच्छा लगे। ऐसा ही हम ऊपर 3 इंच वाले रिंग में भी सेम प्रोसेस करेंगे।
देखिए अभी हमारा टॉवेल हैंगर बिल्कुल तैयार हो गया है। I hope आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो। अगर मेरी ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, कमेंट कीजिए। Thank you.